आज इसकस करेंगे कौन क्लच के बारे में कि कौन क्लच कैसे काम करता है उसके पार्ट्स कौन कौन से हैं और वो कैसे वर्क करता है तो कौन क्लच की जो वर्किंग है उसके पार्ट्स के बारे में आज हम देखेंगे तो कौन क्लच जो इसको नाम दिया गया है वो क्यों दिया गया है कौन मतलब एक तरह के कौन्स होते हैं इसके अंदर इस तरह के देखिए ये कौन्स होते हैं जिनको हम male कौन और female कौन के अंदर बाटते हैं तो कौन्स हम use करते हैं एक flat नहीं होते एक कौन पे होते हैं यह तो इसको कौन क्लच बोला जाता है और क्लच क्या होता है अंगेज और डिसंगेज करने का काम करता है किस चीज को अंगेज और डिसंगेज करता है ड्राइविंग शाफ्ट को ड्रीवन शाफ्ट से तो ड्राइविंग शाफ्ट को ड्रीवन शाफ्ट से अगेज और डिसंगेज करने का काम करता है means engine की power को gearbox से जोड़ने का और हटाने का काम करता है तो कौन clutch के कौन-कौन से parts हैं वो देखते हैं तो इसके अंदर जो main parts हैं वो होते हैं हमारे दो parts जिसको हम female और male member के अंदर divide करते हैं तो ये जो पार्ट है ये है पार्ट female member इसको हम बोलते हैं female member of कौन कलच ये फील में female member है और ये है male member तो जो ये male member है इसके उपर friction lining होती है friction lining ये जो friction lining है ये हमारी काफ़ी चीजों से हम बना सकते है according to requirement, wood की बना सकते हैं, leather की बना सकते हैं लेकिन mainly हम इसको बनाते हैं asbestos से तो asbestos का use किया जाता है इस friction lining को बनाने के लिए अब जो ये female member है ये हमारा connect होता है engine की shaft के साथ engine की जो shaft की power है उसके साथ connect होता है ये जो female member है ये flywheel के साथ connect होता है flywheel crack shaft के साथ connect होती है कहने का क्या मतलब है कि जो engine की power आएगी वो यहाँ पे female member को मिलेगी तो female member उसे लेके rotate करता है तो female member rotate करता है तो इसके अंदर क्या है female member और जो male member है जब तक ये connect नहीं होंगे यहाँ पे हमारा होता है gearbox जो जिसके ऊपर हमें power transmission करनी है तो gearbox यहाँ पे है और engine जो हमारी power है भी यहाँ से आएगी तो engine से जो engine की power है वो हमें gearbox तक transmit करनी है तो ये कब होगी ये rotate करता रहेगा लेकिन अगर जब तक male member इसके साथ connect नहीं होगा तब तक ये power engine की power gearbox तक नहीं जाएगी तो इसके लिए क्या है यहाँ पे देखिए जो male member है यहाँ ये paddle है जिसको हम जब press करते हैं paddle तो इसको engage और डिस engage करने का ये काम करता है engine की power है हम इससे बेज सकते हैं gearbox तक लेकिन जैसे ही हम paddle को press करते हैं तो ये male member क्या होता है ये पीछे की तरफ की सक जाता है तो जिससे क्या होता है ये इससे disengage हो जाता है जैसे हम जब gear chain करते हैं तो हम इसको क्या करते हैं पहले disengage करते हैं paddle को press करके और फिर gear बदलने के बाद इसको engage कर देते हैं तो जब paddle छोड़ते हैं तो यह male member आगे की तरफ जाता है क्योंकि यहाँ पे लगा है spring तो यह spring force करता है उसको आगे की तरफ जाने के लिए तो engage condition में भी जो spring है इसको engage रखता है लेकिन जैसा फैडल प्रेस करते हैं तो यह disengage हो जाता है तो इस तरह से engage और Disengage करने का काम करता है पैडल तो जैसे फैडल दुबाते हैं,disengage होता है पैडल को छोड़ते हैं दरबार से engage हो जाता है और यह move करता है splines के ऊपर इसके अंदर splines कटी होते हैं इनकी movement के लिए जो ये male member है female के अंदर fit होगा कि जैसे अंदर जाएगा तो These ones के center move करता है तो इसलिए जैसे इस तरह का कौन है ये female Is helps कोन है male है तो ये इसके अंदर fix हो जाता है और ये इसके सात rotate करने के लग जाता तो इसको power gearbox को देता है तो इस जो कौन क्लच का मेलनी जो यूज किया जाता है वो यूज किया जाता है रेसिंग बोट्स के अंदर रेसिंग बोट्स में ज्यादा तर यूज किया जाता है या जो रेसिंग हमारी चीजें हैं तो रेसिंग के अंदर क्यों यूज किया जाता है क्योंकि जो इसकी अंगेजमेंट और डिसंगेजमेंट है वह बहुत ही क्विकली होती है देखे जैसे कौन बने हैं दोनों यह कौन है तो अगर हम फ्लैट की बात करें तो पूरा पैडल प्रेस करना पड़ता है डिसंगेज करने के लिए और जब अंगेज होता है जब यह पूरा इसे टच होता है तो इसलिए अगर हम दिसंगेज करना चाहते है या फटाफट गडीर चेंजिग करना चाहते है तो रेशिंग बोट्स रेशिंग कार्स जो हैं उनके अंदर क्या है हम हल्का से पैडल प्रेस करें तो कौन है तो कौन एक दम से Meg saeg j errado और गियर चेंज हो जाता है एकदम सी अंगेज हो जाता है तो इसलिए कौन क्लच का जाद तर यूज रेसिंग बौर्स के अंदर किया जाता है तो यह कुछ पार्ट्स थे कंपरनेस्ट थे और वर्किंग थे कौन क्लच की तो थेंक्यू वीडियो देखने के लिए और लर्न अंड ग्रो पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं थैंक यू